Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों UPPSC 2022 prelims special का आज हम लोग का सातवां दिन है और आज हम लोग यहाँ पे Fundamental Rights से रिलेटेड जो भी हमारी MCQs हैं उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। लेकिन सारे यहाँ पे MCQs को डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ यहाँ पे फाइव MCQs को हमारे हम लोग डिस्कस करेंगे और रेस्ट जो हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है उसको क्विज के फॉर्मेट में आपको कमेंट सेक्शन में लिंक में दे दिया जाएगा, वहाँ पे जाके आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा। ठीक है, तो आज का पहला प्रश्न यहाँ पे है, which part of the constitution has fundamental rights. Fundamental right right किस पार्ट में मेंशन किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के? ठीक है, तो यहाँ पे आर्टिक पार्ट टू बोला गया है। पार्ट टू में क्या मेंशन किया गया है? सिटीजनशिप। और पार्ट थ्री में हमारा Fundamental Rights है, तो हमारे आंसर वन का बी हो जाएगा। पार्ट फोर में आप देखोगे तो डीपीएसपी यहाँ पे मेंशन किए गए हैं और फोर के ए में हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ की बात की गई है। ठीक है, और पार्ट वन जो हमारी है वो हमारी स्टेट यानी यूनियन टेरिटरी की यहाँ पे बात की गई है। ठीक है, तो वन का बी पार्ट थ्री में फंडामेंटल राइट यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, तो हमारा वन का हमारा यहाँ पे बी आंसर हो जाता है। अब यहाँ पे दूसरे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि Fundamental Rights जो हैं किस आर्टिकल में मेंशन किए गए हैं, यानी किस से किस आर्टिकल तक हमारे Fundamental Rights हमारे आते हैं। तो अभी हम लोग डिस्कस किए थे पिछले वीडियो में कि सिटीजनशिप जो है वो किस आर्टिकल में मेंशन किए गए थे। ठीक है, तो सिटीजनशिप आप देखोगे तो आर्टिकल पाँच से इलेवन की बात की गई थी और आर्टिकल पाँच से इलेवन, उसके बाद आप देखोगे आर्टिकल बारह से थर्टी फाइव तक हमारे क्या थे, फंडामेंटल राइट थे। तो इसका आंसर हमारा दो का ए हो जाएगा, आर्टिकल बारह से थर्टी फाइव तक। और हमारी स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी के जो आर्टिकल हैं वो हमारी वन से फोर तक हैं। ठीक है, पार्ट वन में। पार्ट टू में हमारा है फाइव से इलेवन तक और पार्ट थ्री जो हमारी इंडियन की कॉन्स्टिट्यूशन है वो उसके आर्टिकल हैं बारह से पैंतीस। तो हमारा दो का ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। आ, आज का तीसरा यहाँ पे प्रश्न देख लेते हैं, Fundamental Rights जो हैं वो कहाँ से डिराइव किए गए हैं, कहाँ से लिए गए हैं, बोरो कहाँ से किया गया है। ठीक है, तो इंडिया के जो Fundamental Rights हैं वो कहाँ से बोरो किए गए हैं, ये हमारी अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किए गए हैं और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में इसको बोलते हैं बिल्स ऑफ राइट। ठीक है, राइट्स, बिल ऑफ राइट्स। तो यहाँ पे आ, हमारे तीन का बी हो जाएगा, अमेरिकन यानी यूएसए कॉन्स्टिट्यूशन से हमारी Fundamental Rights बोरो किए गए हैं, तो तीन का हमारा यहाँ पे बी आंसर हो जाता है।
चौथे की बात करते हैं यहाँ पे, तो पूछा है which which part of the constitution is called Magna Carta of India. तो मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया की बात करोगे तो ये फंडामेंटल ड्यूटी Fundamental Rights को बोलते हैं मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया। तो फंडामेंटल राइट हमारे किस पार्ट में मेंशन किए हैं? पार्ट थर्ड में। तो चार का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाता है। ठीक है, आप ध्यान रखना मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? Fundamental Rights को। और पांचवा यहाँ पे definition of state mention mention in which of the following article. जो स्टेट की डेफिनेशन है वो किस आर्टिकल में मेंशन किया गया है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो स्टेट का जो डेफिनेशन है वो आर्टिकल 12 में बात की गई है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा आर्टिकल 13 में बात नहीं की गई है। आर्टिकल 11 तो हमारी आ, आ जाएगी सिटीजनशिप वाले पार्ट में। ठीक है, तो ये आंसर होगा नहीं। आर्टिकल 12 में हमारी स्टेट का डेफिनेशन मेंशन किया गया है। आर्टिकल 13 में बात करें तो एक तरह से आप बोल सकते हो कि जो आ, जो हमारी पावर दिए गए हैं सिटीजन को, सॉरी जो हमारी लॉ होंगी, डॉक्ट्रिन ऑफ जुडिशियल जो रिव्यू होंगे, उस टाइप की यहाँ पे जो आ, हमारे आर्टिकल तेरह में मेंशन किया गया है कि लॉ हमारे इनकंसिस्टेंट कब होंगे, हमारे जुडिशियल रिव्यू भी हो सकती है, तो वो हमारी आर्टिकल तेरह में मेंशन किए हैं। आर्टिकल फोर में तो फोर चौदह में तो हमारी इक्वलिटी ऑफ लॉ की बात की गई है। ठीक है, तो यहाँ पे इक्वलिटी बिफोर लॉ आर्टिकल चौदह हमारे हो गए और लॉ हमारे इनकंसिस्टेंट होंगे या जुडिशियल रिव्यू होंगे आर्टिकल तेरह होंगे, और स्टेट का जो डेफिनेशन है आर्टिकल बारह में यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो पाँच का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से ढेर सारे क्वेश्चन आपको आ, कमेंट सेक्शन में जो लिंक है वहाँ पे मिल जाएंगे। वो सारे क्वेश्चन जो रिलेटेड होंगे Fundamental Rights से, तो वहाँ पे जाके आप अटेम्प्ट कीजिएगा और कितना क्वेश्चन आपका सही हो रहा है उसको भी आप कमेंट जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank.